हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। इस video में हम कक्षा 10 का Maths चैप्टर नंबर 1 के most important mcq करेंगे, जो कि आपके आने वाले board exam के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। इसमें हमसे क्या कहा गया है, यदि दो संख्याओं का गुणनफल 2166 है तथा उनका मस 19 है तो उनका लस होगा। मस यानी कि एचसीएफ 19 हमें दिया गया है, तो हमसे लस यानी कि एलसीएम पूछा गया है। तो देखिए कैसे करेंगे, ये हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से हमें राइट ऑप्शन को टिक करना है। तो सबसे पहले इसको हम सॉल्व करके देख लेते हैं कि इसका हमारा राइट आंसर कौन सा होगा। तो हमें क्या कहा गया है कि दो संख्याएं हैं जिनका गुणनफल हमें ये 2166 दिया गया है और मासा हमें 19 दिया गया है यानी कि एचसीएफ, तो हमसे एलसीएम पूछा गया है। तो हमें जैसे कि पता है, हमारा एक फॉर्मूला होता है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है एलसीएम गुणा एचसीएफ। ये ए और बी क्या होती हैं, दोनों संख्याएं, तो इनका गुणनफल बराबर में एलसीएम गुणा एचसीएफ होता है। तो अब देखिए ध्यान से, ए और बी यानी कि दोनों संख्याओं का गुणनफल हमें 2166 दिया गया है, तो इसकी जगह पर लिख देंगे 2166 बराबर में एलसीएम, ये हमें निकालना है, और एचसीएफ ये हमें 19 दिया गया है। अब यहाँ से ये 2166 19 इधर आके भाग में हो जाएगा और इधर हमारा एलसीएम बचेगा। तो इसको सॉल्व करते हैं, 19 से इसको भाग करेंगे तो ये 19 एकम 19, 2 बच गया, तो ये हमारा 19 एकम 19 और ये 7 बच गया, तो 7 हम इसको दे देंगे, तो 19 चौक 76, यानी कि 114 हमारा आंसर आ रहा है। तो एलसीएम हमारा 114 हो जाएगा। तो ये देखिए सी ऑप्शन में दिया गया है, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन का ये सी वाला ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा 114। तो ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। अब इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है, 13 और 17 का महत्तम समापवर्तक यानी कि एचसीएफ और लघुत्तम समापवर्त्य यानी कि एलसीएम का योग है। यानी कि हमें 13 और 17 का सबसे पहले एचसीएफ और फिर एलसीएम निकालना है और फिर जो एलसीएम और एचसीएफ आएगा उसका योग हमें करना है। तो इसमें से हमारा राइट ऑप्शन कौन सा होगा, इसके लिए सबसे पहले हमें इसे सॉल्व करके देखना पड़ेगा। तो पहली हमें संख्या दी गई है 13 और दूसरी 17।
तो इनके सबसे पहले हम इसके फैक्टर लिख लेते हैं। तो तेरह का फैक्टर तो सिर्फ तेरह ही होता है और तेरह गुणा में एक भी हम लिख सकते हैं। इसी तरह से सत्रह का फैक्टर यानी कि गुणनखंड, तो ये हमारा सत्रह ही होता है और इसमें भी हम गुणा में एक लिख सकते हैं, क्योंकि तेरह और सत्रह ये हमारी अभाज्य संख्याएं हैं, इसीलिए इनके गुणनखंड सिर्फ यही होंगे तेरह और एक भी हम लिख सकते हैं। इसी तरह से सत्रह में सत्रह और एक लिख सकते हैं। ठीक है, अब सबसे पहले हम इसका एचसीएफ अगर ज्ञात करेंगे तो एचसीएफ क्या हो जाएगा। एचसीएफ करने के लिए हम क्या देखते हैं कि जो ये दोनों संख्याओं के ये गुणनखंड है, इनमें लोएस्ट पावर वाला कॉमन फैक्टर कौन सा है। तो देखिए कॉमन तो हमें सिर्फ ये एक ही दिखाई दे रहा है और इसमें लोएस्ट पावर एक ही है, यानी कि हमारा एचसीएफ एक हो जाएगा। ठीक है, तो एचसीएफ एक हो गया। अब एलसीएम देखिए कितना हो जाएगा। तो एलसीएम करने के लिए हम क्या करते हैं कि जितने भी हमारे ये गुणनखंड हैं इनमें जो जो संख्याएं हैं उनको हम लिख देते हैं और हाईएस्ट पावर वाले हम लिखते हैं। तो तेरह सिर्फ हमारा तेरह की पावर कुछ नहीं तो एक मानेंगे, तो यही हमारा तेरह हो जाएगा और इसके अलावा क्या है सत्रह, और एक को लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब हम तेरह और सत्रह का गुणा कर देंगे, तो ये हमारा तेरह सत्ते इक्यानवे का एक हासिल नौ, तेरह एकम तेरह और नौ यानी कि बाईस। तो ये हमारा एलसीएम दो सौ इक्कीस आ रहा है और एचसीएफ एक आ रहा है। तो हमसे एचसीएफ और एलसीएम का योग पूछा है, तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे यानी कि एक और 221 को, तो ये हो जाएगा हमारा 222। तो 222 देखिए ये डी ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी कि सेकंड क्वेश्चन का ये डी वाला ऑप्शन हमारा राइट है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया सेकंड क्वेश्चन। ये जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ, जितने भी MCQ करा रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और चैप्टर नंबर वन से जितने भी टाइप मैं आपको करा रहा हूँ क्वेश्चंस के, यही टाइप से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, इसीलिए इनको ध्यान से करना। तो ये हो गया सेकंड क्वेश्चन। इसके बाद ये देखिए थर्ड क्वेश्चन हमारा ये रहा। मैं आपको इनके सॉल्यूशन भी करके दिखा रहा हूँ। अगर इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे तो आप बिना सॉल्व करे अगर आंसर निकाल सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बिना सॉल्व करे भी आप आंसर टिक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सॉल्व करके दिखा रहा हूँ ताकि आपके मन में कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है, दो, दस और बीस के एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात है। तो इसमें हमसे ये दो, दस और बीस यानी ये तीन संख्याएं दी गई हैं, इनके एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात पूछा गया है। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें इन तीनों संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ निकालना पड़ेगा। तो पहली संख्या दो है, तो इसके हम फैक्टर्स लिखेंगे यानी कि इसको गुणनखंड के रूप में लिखेंगे तो दो ही होगा, एक भी हम लिख सकते हैं। अब इसके बाद दूसरा है दस, तो यहाँ पर दस के क्या होंगे गुणनखंड, दो गुणे पाँच गुणे एक। इसके बाद अगला है बीस, तो इसके फैक्टर्स क्या क्या हो जाएंगे, दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा एक। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दो दो बार है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर दो गुणा में पाँच एक बार है और एक। ठीक है, अब सबसे पहले अगर हम एचसीएफ निकालेंगे तो एचसीएफ क्या होता है हमारा, हम देखते हैं कि जो हमारे ये तीनों गुणनखंड है तीनों संख्याओं के, इनमें कॉमन लोएस्ट पावर वाला कौन सा है। तो देखिए तीनों में हमारा ये दो दो दो, यानी कि तीनों में दो है, यानी कि दो कॉमन है तो दो को लिख देंगे। और इनमें से लोएस्ट पावर वाला कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा, ये भी हो जाएगा, तो इसीलिए दो यानी कि दो की पावर एक को हम लिखेंगे। ठीक है, इसके अलावा और क्या दिखाई दे रहा है हमें तीनों में एक जैसा, तो एक दिखाई दे रहा है, है ना, तो एक को भी लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये हमारा दो एकम दो यानी कि एचसीएफ दो हो जाएगा। अब एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम निकालने के लिए क्या करते हैं हम कि तीनों में हम देखते हैं कि सबसे हाईएस्ट पावर वाला कौन सा है। देखिए दो इसमें भी है, इसमें भी और इसमें भी, तो ये वाला हम लेंगे जो कि सबसे हाईएस्ट पावर वाला है, तो दो की पावर दो लिख दिया। और क्या है तीनों में, तो तीनों में हमारा देखिए पाँच भी है तो पाँच को ले लेंगे, और पाँच सबसे हाईएस्ट पावर वाला एक ही है, इसमें भी पाँच की पावर एक, इसमें भी, तो पाँच को लिखेंगे। और इसके अलावा कुछ भी नहीं है, एक को लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो दो की पावर दो का मतलब दो दूना चार, चार पंजे बीस, यानी कि एलसीएम हमारा बीस हो जाएगा और एचसीएफ कितना हो जाएगा दो। ठीक है, तो हमसे एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात पूछा है, तो एलसीएम कितना है बीस। सबसे पहले एलसीएम लिखा है इसीलिए सबसे पहले हम एलसीएम का अनुपात लिखेंगे। फिर एचसीएफ कितना है दो, तो इसका अनुपात पूछा गया है। तो अब देखिए इसको काटेंगे, दो के पहाड़े से दो दहा बीस और दो के पहाड़े से दो एकम दो, यानी कि हमारा अनुपात दस अनुपात एक आ रहा है। तो दस अनुपात एक ये रहा हमारा बी ऑप्शन में। गलती से आप ये ए ऑप्शन वाला एक अनुपात दस ये टिक मत कर देना, ठीक है, क्योंकि हमारा बी ऑप्शन दस अनुपात एक ये हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया थर्ड क्वेश्चन। तो डियर स्टूडेंट्स, इस video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने भी अपना एनसीईआरटी बुक कंप्लीट कर लिया है और अब आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन से प्रैक्टिस करने की सोच रहे हैं तो आप इस बुक से एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये बुक ओसवाल पब्लिकेशन की ओर से है और इस बुक में आपको चैप्टर वाइज यानी कि हर एक चैप्टर के क्वेश्चंस विद सॉल्यूशन दिया हुआ है और ये मैथ्स स्टैंडर्ड का है। तो इसके अंदर का मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट चैप्टर रियल नंबर्स है, तो इसका सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट समझाया गया है। फिर इसके बाद ये आप देख सकते हैं सबसे पहले MCQ है, और इनका एक्सप्लेनेशन भी इसमें दिया हुआ है। इसके बाद ये आप देख सकते हैं very short answer type questions है, इसी तरह से शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है, यानी कि हर एक टाइप के क्वेश्चंस इसमें आपको दिए हुए हैं। ठीक है, तो आप इस बुक को परचेज करके अपनी तैयारी को और बेहतरीन कर सकते हैं और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस बुक को परचेज करने का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। और ये बुक इंग्लिश मीडियम में है। ठीक है, इसके बाद देखिए नेक्स्ट, ये रहा हमारा फोर्थ क्वेश्चन। तो इसमें हमसे क्या कहा गया है कि सबसे छोटी भाज्य संख्या तथा सबसे छोटी अभाज्य संख्या का मसा कितना होगा। तो इसमें हमसे सबसे छोटी भाज्य संख्या और सबसे छोटी अभाज्य संख्या का मसा यानी कि एचसीएफ पूछा है। तो देखिए कैसे बताएंगे, इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि सबसे छोटी भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या कौन-कौन सी होती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिख देते हैं कि सबसे छोटी भाज्य संख्या, तो सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी होती है, तो ये हमारी चार होती है। ठीक है, भाज्य संख्या का मतलब है कि जो अपने पहाड़े के अलावा किसी और दूसरे पहाड़े में भी आता हो। तो ये हमारा चार है सबसे छोटी भाज्य संख्या, और इसके अलावा सबसे छोटी अभाज्य संख्या तो ये कौन सी हो जाएगी, तो ये तो आपको पता ही होगा, अभाज्य संख्या सबको पता होता है, तो ये सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। ठीक है, तो इसका हमसे एचसीएफ पूछा गया है, यानी कि चार और दो का हमें एचसीएफ बताना है। तो सबसे पहले चार और दो के हम फैक्टर्स लिखेंगे, यानी कि गुणनखंड के रूप में। तो चार को हम दो गुना दो गुना एक लिख सकते हैं और इस दो को दो ही लिखेंगे, गुणा में एक लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसका एचसीएफ क्या हो जाएगा, तो एचसीएफ निकालने के लिए क्या करते हैं हम, देखिए यहाँ पर दो गुणा दो है तो दो की पावर दो लिख सकते हैं, गुणा में क्या है एक। तो एचसीएफ निकालने के लिए हम देखते हैं कि जो हमारे दोनों संख्याओं के ये गुणनखंड है, इनमें लोवेस्ट पावर वाला कॉमन फैक्टर कौन सा है। तो कॉमन तो हमें ये दो दिखाई दे रहा है, इसके अलावा एक भी है तो एक को भी हम लिख देंगे, और लोवेस्ट पावर इन दोनों में से कौन सा है, इसका है, तो इसी को हमने लिख दिया। तो दो और एक का गुणा कर देंगे तो दो हो जाएगा, यानी कि एचसीएफ हमारा दो हो जाएगा। ठीक है, तो दो देखिए ये बी वाले ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी कि फोर्थ क्वेश्चन का हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इस तरह से ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा ये रहा।
इसमें आप देख सकते हैं क्या कहा गया है कि एच सी एफ 336 और 54 का 6 दिया गया है, तो एलसीएम हमसे पूछा है कि क्या होगा, यानी कि इन दोनों संख्याओं का हमें एच सी एफ 6 दिया हुआ है, तो इन दोनों संख्याओं का हमसे एलसीएम पूछा है। तो देखिए कैसे करेंगे, ये भी हमारा बहुत ही इजी है। तो इसके लिए जैसा कि हमें पता है हमारा एक फॉर्मूला होता है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर क्या होता है, एलसीएम गुणा एचसीएफ। तो दोनों संख्याओं का गुणनफल यानी कि दोनों संख्याएं कौन कौन सी है, 336 और 54। तो ए और बी हमारी दोनों संख्याएं होती हैं, तो ए की जगह पर हम 336 लिख देंगे, गुणा में बी की जगह पे क्या लिखेंगे, 54, बराबर में एलसीएम, एलसीएम हमसे पूछा है तो इसको एज इट इज रहने देंगे, और एचसीएफ हमें दिया हुआ है 6, तो इसकी जगह पे 6 लिखेंगे। अब हमें एलसीएम निकालना है, तो ये हमारा 336 गुणा 54, ये 6 गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा, तो छः एकम छः, छः नवा चौवन कट गया। अब इसको और इसको दोनों को गुणा कर देंगे, तो ये हमारा नौ छिक चौवन का चार हासिल पाँच, नौ तिया सत्ताईस और पाँच बत्तीस का दो हासिल तीन, नौ तिया सत्ताईस और तीन तीस, तो ये हो गया हमारा 3024 एलसीएम, यानी कि एलसीएम हमारा कितना आ गया 3024। तो देखिए 3024 ये रहा डी ऑप्शन में, तो फिफ्थ क्वेश्चन का हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 में हमसे क्या कहा गया है, सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी है। तो इसमें हमसे सबसे छोटी भाज्य संख्या पूछा गया है। तो ये आपको याद रखना है कि सबसे छोटी हमारी भाज्य संख्या कौन सी होती है, तो ये 4 होती है। ठीक है, ये तो सबको पता होता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 होती है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता कि सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी होती है, तो ये हमारी 4 होती है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 7 है, ये आप देख सकते हैं क्या कहा गया है कि 6, 8 और 22 का एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात है। तो हमें इसमें 6, 8 और 22 का एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात बताना है। तो चलिए करते हैं। सबसे पहले हम इन तीनों संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ निकालेंगे। तो पहली संख्या 6 दिया हुआ है, तो इसको सबसे पहले हम गुणनखंड के रूप में लिखेंगे, तो इसके गुणनखंड 2 और 3 हो जाएंगे। फिर इसके बाद 8 को लिखेंगे अभाज्य गुणनखंड के रूप में, तो 2 गुणा 2 गुणा 2 हो जाएगा, यानी कि 2 की पावर 3। फिर 22 को लिखेंगे तो इसका हो जाएगा 2 गुणा 11। ठीक है, अब सबसे पहले अगर हम एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम हमारा क्या होता है? एलसीएम के लिए हम क्या करते हैं कि जो हमारी तीनों संख्याएं हैं इनके अभाज्य गुणनखंड में हम देखते हैं कि क्या-क्या संख्याएं हैं। तो देखिए दो तीन इसमें है, इसमें दो है सिर्फ, इसमें दो और ग्यारह है। तो सबसे पहले हम दो को लिख लेते हैं और दो का हम देखेंगे कि सबसे हाईएस्ट पावर वाला कौन सा है, तो ये तीन है, तो इसीलिए दो की पावर तीन लेंगे। इसके अलावा इसमें देखिए तीन भी आ रहा है तो तीन को लेंगे, और क्या-क्या संख्याएं आ रही हैं अलग-अलग, तो ये ग्यारह आ रहा है। तो इन सब का अब हम गुणा कर देंगे। तो दो की पावर तीन का मतलब आठ होता है, तो आठ तिया चौबीस, चौबीस का हम ग्यारह में गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा दो सौ चौंसठ। ठीक है, तो ये आ गया एलसीएम दो सौ चौंसठ। अब इसके बाद एचसीएफ निकालेंगे। तो एचसीएफ के लिए क्या करते हैं हम कि तीनों संख्याओं के जो ये अभाज्य गुणनखंड है इनमें हम देखते हैं कि लोवेस्ट पावर वाला कॉमन फैक्टर कौन सा है। तो देखिए कॉमन तो हमें इन तीनों में से दो दिखाई दे रहा है और इन तीनों में जो ये दो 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 हैं इनमें सबसे लोवेस्ट पावर वाला कौन सा है, ये दो है, दो की पावर एक यानी कि दो, तो इसीलिए एचसीएफ हमारा दो हो जाएगा। ठीक है, तो एचसीएफ दो और एलसीएम दो सौ चौंसठ हो गया। अब हमसे एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात पूछा है, तो एलसीएम हमारा दो सौ चौंसठ आया है, अनुपात में लिखेंगे एचसीएफ दो आया है। अब ये दोनों दो के पहाड़े से कटेंगे, ये एक सौ बत्तीस बार में और ये दो के पहाड़े से एक बार में, तो हमारा अनुपात एक सौ बत्तीस अनुपात एक आ रहा है। ठीक है, तो एक सौ बत्तीस अनुपात एक ये रहा ए ऑप्शन में, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ए क्वेश्चन नंबर सेवन का। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया। इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या कहा गया है कि यदि दो संख्याओं का एचसीएफ एक है तो दोनों संख्याओं को कहा जाता है, यानी कि यदि किन्हीं दो संख्याओं का एचसीएफ अगर एक है तो उन दोनों संख्याओं को हम क्या कहते हैं, तो उन दोनों संख्याओं को हम सह अभाज्य संख्याएं कहते हैं। ये आपको याद रखना है कि दो संख्याओं का एचसीएफ अगर एक है तो उन दोनों संख्याओं को क्या कहा जाता है, सह अभाज्य संख्या कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर देखिए हमारे पास कोई दो संख्या ले लेते हैं, जैसे हमने तीन और पाँच ले लिया, तो इन दोनों का अगर हम एचसीएफ निकालेंगे तो इनका एचसीएफ हमारा एक आएगा, तो इसीलिए इन दोनों संख्याओं को हम सह अभाज्य संख्या कहेंगे। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया। तो इसीलिए हमारा क्वेश्चन नंबर आठ का सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, ये आप देख सकते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन में हमसे क्या कहा गया है कि सह अभाज्य संख्याओं का एचसीएफ होता है। तो सह अभाज्य संख्याओं का एचसीएफ कितना होता है, ये हमारा जो अभी मैंने आपको क्वेश्चन नंबर आठ कराया था उसका जस्ट ऑपोजिट है। ठीक है, इससे मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि क्वेश्चन उस तरह से भी आ सकता है जैसा क्वेश्चन नंबर आठ में हमने किया था, और क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है जैसा कि ये हमारा क्वेश्चन नंबर नौ है। ठीक है, यानी कि क्वेश्चंस को घुमाया जा सकता है, तो आपको क्वेश्चन का लैंग्वेज अच्छे से समझना है। तो देखिए सअभाज्य संख्याओं का एचसीएफ होता है, कितना होता है, तो ये हमारा एक होता है, यानी कि बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें ज़्यादा कुछ समझाने की ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि मैंने अभी आपको ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें मैंने अभी आपको समझा दिया था कि जो दो संख्याएं होती हैं उनका एचसीएफ अगर एक है तो उन दोनों संख्याओं को हम क्या कहते हैं, सह अभाज्य संख्या कहते हैं। तो इसीलिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी कि एक। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन में हमसे क्या कहा गया है, यदि ए और बी अभाज्य संख्या है तो ए और बी का एलसीएम होगा, यानी कि हमें कहा गया है कि जो ये ए और बी है ये अभाज्य संख्या है, तो इनका एलसीएम हमसे पूछा गया है। तो देखिए इनका एलसीएम हम कैसे बताएंगे, इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये ए और बी है इन दोनों का हम गुणा कर देंगे, तो ये हमारा ए बी हो जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए ए बी हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब हम इन दोनों का गुणा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में कहा गया है कि दोनों संख्याएं जो ए और बी है ये क्या है, अभाज्य संख्या है। तो जब भी हमारी अभाज्य संख्या होती है तो उनका अगर हमें एलसीएम निकालना होता है तो उन दोनों का हम गुणा कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास तीन और पाँच है, तो इन दोनों संख्याओं का हमें एलसीएम निकालना है। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे हम कि इन दोनों संख्याओं को देखेंगे, दोनों क्या है, अभाज्य संख्या है, तो इसीलिए इनका डायरेक्ट हम इस तरह से गुणा कर देंगे तो पंद्रह आ जाएगा, यानी कि इनका एलसीएम हमारा पंद्रह हो जाएगा। आप चाहे तो एलसीएम निकाल के भी देख सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से जैसे कि सात और तीन है, ये दोनों भी अभाज्य संख्या है, तो इनका जब हमें एलसीएम निकालना है तो इसके लिए डायरेक्ट हम सात और तीन का गुणा कर देंगे तो इक्कीस हो जाएगा, यानी कि सात और तीन का एलसीएम इक्कीस है। ठीक है, तो आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया है कि जब भी हमें कोई दो अभाज्य संख्या दी गई हो तो उनका एलसीएम अगर पूछा जाए तो हम डायरेक्ट उन दोनों का गुणा करके एलसीएम निकाल सकते हैं। तो इसीलिए हमारा क्वेश्चन नंबर टेन का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी कि ए और बी का एलसीएम ए बी हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। तो ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या कहा गया है कि 81 और 237 का एचसीएफ क्या होगा। तो इसमें हमसे इक्यासी और दो सौ सैंतीस का एचसीएफ पूछा गया है। तो कैसे करेंगे, इसके लिए सबसे पहले हम इक्यासी को लिखेंगे और इसके हम अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। तो इक्यासी के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, आप इस तरह से करके देखना। अगर आप डायरेक्ट लिख सको तो बहुत अच्छी बात है। तो इसका अभाज्य गुणनखंड हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी। तो इसको हम लिख सकते हैं तीन की पावर चार। इसके बाद अगला है हमारा दो सौ सैंतीस, तो इसको भी हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखेंगे तो ये हमारा तीन गुणा सेवेंटी नाइन हो जाएगा। ठीक है, अब हम एचसीएफ अगर निकालेंगे इन दोनों का, तो इनके जो ये अभाज्य गुणनखंड हमने लिखे हैं इनमें देखेंगे कि कॉमन क्या है। तो देखिए इसमें भी तीन, इसमें भी तीन, और दोनों में लोएस्ट पावर वाला कौन सा है, ये, तो इसी को हमने लिख दिया, यानी कि एचसीएफ हमारा तीन हो जाएगा। तो इसीलिए हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो इसमें हमसे क्या कहा गया है, यदि ए दो की घात तीन गुणा तीन गुणा पाँच और बी दो की घात चार गुणा पाँच गुणा सात, तब एलसीएम ए बी यानी कि ए बी का एलसीएम कितना होगा। तो देखिए कैसे करेंगे, बहुत ही इजी है। हमें क्या कहा गया है कि जो ए है ये हमारा ये संख्या दिया गया है और बी का ये संख्या दिया गया है, तो ए बी का एलसीएम क्या हो जाएगा। तो देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं, यानी कि एलसीएम जब हमें निकालना होता है तो इसके लिए हम देखते हैं कि जो हमारी ये अभाज्य गुणनखंड है इनमें कौन-कौन सी संख्याएं हैं, और अगर इन दोनों में कोई कॉमन है तो उसका हाईएस्ट पावर वाला हम लिखते हैं। तो देखिए दो दोनों में है तो इन दोनों में से हम हाईएस्ट पावर वाला यानी कि ये लिखेंगे दो की पावर चार। इसके अलावा और क्या है दोनों में संख्याएं, तो तीन है इसीलिए तीन लिखेंगे। पाँच दोनों में है, दोनों की पावर एक एक ही हो जाएगी इसीलिए पाँच लिखेंगे। और इसमें देखिए सात भी है तो सात को भी लिख देंगे। ठीक है, अब इनका हम करेंगे गुणा। तो दो की पावर चार का मतलब क्या होता है कि दो का चार बार गुणा कर देंगे तो ये हमारा होता है सोलह। तो सोलह, सोलह पंजे अस्सी, अस्सी का तीन में गुणा करेंगे तो अस्सी तिया दो सौ चालीस गुणा में सात। अब दो सौ चालीस और सात का गुणा कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा सोलह सौ अस्सी, यानी कि ये ए और बी इसका एलसीएम हमारा सोलह सौ अस्सी यानी कि डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सॉल्यूशन कंप्लीट। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या कहा गया है हमें कि दो हज़ार पाँच सौ बीस और दो हज़ार दो सौ अड़सठ का एलसीएम है। तो इसमें हमें इस बार थोड़े बड़े नंबर्स दिए गए हैं, इनका हमें एलसीएम बताना है। तो कैसे बताएंगे, सबसे पहले इनको हम लिखेंगे पच्चीस सौ बीस है तो इसको हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखेंगे, यानी कि इसके अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। तो जब आप इसके अभाज्य गुणनखंड करेंगे इस तरह से, तो इसके अभाज्य गुणनखंड में क्या क्या आएगा, देखिए दो गुणा दो गुणा दो यानी कि तीन बार दो आएगा, इसके अलावा तीन जो है वो दो बार आएगा और इसके अलावा पाँच और सात आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए दो तीन बार है इसीलिए दो की पावर तीन लिखेंगे, तीन दो बार है तो तीन की पावर दो गुणा में पाँच गुणा में सात। इसी तरह से दूसरा क्या है, बाईस सौ अड़सठ है, तो इसके भी हम अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। तो इसमें हमारा दो जो है दो बार आएगा, तीन इसमें हमारा चार बार आएगा और सात एक बार आएगा। तो दो की पावर दो लिखेंगे और इसको तीन की पावर चार और ये सात। तो अब देखिए अब हमें इसका एलसीएम निकालना है, तो इसमें और इसमें दोनों में हम देखेंगे कि कोई अगर कॉमन है तो हाईएस्ट पावर वाला लेंगे। तो देखिए दो दो दोनों में है तो हाईएस्ट पावर वाला ये है, यानी कि दो की पावर तीन लिखेंगे। और इसके अलावा देखिए तीन भी दोनों में है और हाईएस्ट पावर वाला हमारा तीन की पावर चार है। और इसके अलावा इसमें देखिए पाँच भी है तो पाँच को भी लिखेंगे और इसमें सात है तो सात को भी लिखेंगे। अब इनका हम करेंगे गुणा, तो दो की पावर तीन का मतलब आठ होता है तो आठ को लिख देंगे। तीन की पावर चार का मतलब क्या होता है, तो तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन करेंगे, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, यानी कि इसका मतलब इक्यासी होता है। गुणा में पाँच सत्ते ये हो जाएगा पैंतीस। अब इसके बाद सबसे पहले आठ और पैंतीस का गुणा कर लेते हैं, तो आठ पंजे चालीस का जीरो हासिल चार, आठ तिया चौबीस और चार अट्ठाईस, तो दो सौ अस्सी गुणा में ये इक्यासी है, तो दो सौ अस्सी और इक्यासी का गुणा करेंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा बाईस हज़ार छः सौ अस्सी, यानी कि एलसीएम जो है पच्चीस सौ बीस और बाईस सौ अड़सठ का, ये हमारा है बाईस हज़ार छः सौ अस्सी। ठीक है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो बाईस हज़ार छः सौ अस्सी बी ऑप्शन राइट है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो इसमें हमसे क्या कहा गया है, वह अधिकतम संभव चाल क्या है जिस पर एक व्यक्ति सटीक घंटों में बावन किलोमीटर तथा इक्यानवे किलोमीटर चल सकता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपका सैंपल पेपर का क्वेश्चन भी है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करते हैं हम। जब भी हमारा इस तरह का क्वेश्चन होता है और हमसे अधिकतम मान पूछा जाता है, यानी कि मैक्सिमम अगर पूछा जाता है, तो इसमें हम हमेशा एचसीएफ निकालते हैं। ठीक है, तो हमें नंबर क्या क्या दिया है, बावन और इक्यानवे, तो इनका एचसीएफ हमें निकालना है। तो इसके लिए सबसे पहले बावन को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखेंगे, तो ये हो जाएगा दो दूना चार और तेरह, तो इसको हम लिख सकते हैं दो की पावर दो गुना तेरह। इक्यानवे को क्या लिख सकते हैं, सात गुना तेरह। ठीक है, अब देखिए इसमें और इसमें देखेंगे कि कॉमन क्या है और लोएस्ट पावर वाला कौन सा है, वही हमारा एचसीएफ हो जाएगा। तो कॉमन दोनों में तेरह है और तेरह की पावर कुछ भी नहीं है, यानी कि एक, तो इसीलिए एचसीएफ हमारा तेरह हो जाएगा। यानी कि वह अधिकतम संभव चाल हमारा तेरह किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि सी ऑप्शन राइट है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। इसके बाद आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो इसमें हमसे क्या कहा गया है, परिमेय तथा अपरिमेय संख्याओं का योग या गुणनफल सदैव होता है। तो क्या होता है इन चारों में से, वो हमें पता करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए हमसे कहा गया है कि परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का योग या गुणनफल होता है। तो जैसे कि ये हमारे पास दो है, ये क्या है, ये हमारा है परिमेय संख्या, और ये रूट तीन ये क्या है, अपरिमेय संख्या। तो इनका अगर हम योग करेंगे तो ये जो हमारा इन दोनों का योग करने पे ये संख्या बन रहा है, ये हमारा क्या कहलाएगा, अपरिमेय कहलाएगा। ठीक है, यानी कि परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का योग क्या होता है, अपरिमेय होता है। इसके अलावा ये हमारा परिमेय है और ये रूट तीन क्या है, अपरिमेय। तो इनका अगर हम गुणा करेंगे तो दो रूट तीन बनेगा। तो ये जो दो रूट तीन है ये भी हमारा अपरिमेय ही है। तो इससे हमें ये समझ में आ रहा है कि परिमेय और अपरिमेय का गुणनफल अपरिमेय होता है और परिमेय और अपरिमेय का योग भी अपरिमेय होता है। तो इसीलिए इसका आंसर हमारा अपरिमेय संख्या यानी बी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 15। तो इस video me हमने टोटल 15 क्वेश्चंस किए हैं। I hope आपको 15 के 15 क्वेश्चंस अच्छे समझ में आ गए हैं। तो इनकी प्रैक्टिस आप दोबारा से एक बार कर लेना, हो सके तो वीडियो को एक बार दोबारा देखकर अच्छे से समझ लेना। ठीक है, तो अगर आपको ये Video अच्छा लगा है तो Video को लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि उन्हें भी इससे बेनिफिट मिले। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि नेक्स्ट Video जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट Video में नेक्स्ट चैप्टर के MCQ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।